है लू गैस कैसे हो आप सम लोग ? तो मैं आज आपके लिए ले क्या गया हूं एक नया विडियो जिसमें हम डिसकास करने वाले हैं कैसे आप एक हफते से एक महींनी के अंदर ज्यादा से ज्यादा कर सकते हो तो चलिए वीडियो में आगे बखते हैं हम बात करने वाले है 15 मिनिट फैड बर्निंग वार्काउट के उपर येस गाइस ये कोई क्लिक बेट नहीं है ये है हेल्दी तरीके जो अप घर पे ही आपका फैड बर्न कर सकते हो तो इसमें मैं चार्ड टाइगे का वार् कि मन में आया तो मैं सोच रहा था कि इस तरह के वडियो होना जाए क्योंकि मेरे को भी पता है कि मैं क्लस 12 के टाइम बहुत ही लेजी वाफ परा करता था सारा दिन पढ़ाई और गेम और सिर्फ सोया करता लेकिन अभी ये सोच रहा हूं कि जिन्दगी में फीट रहना है ब करना है फेसे ऋससे नाम है मौन टइंड कॉसाय में ये उसका जरूर कम में आतागो और यह बताता हूं कि कैसे परफोर्म करना है प्तिनेस की तो आपको पे पटा ही है अपको इतना महिनट करना है लेकिन मैने से भी जो सबसे जरूरी है उसका ध्यान राखना पड़ेगा जो है आपका डाइट येस वो अभी तो प्रियोड चल रहा है आपको बाहर का खाना ज्यादा मिलेगा नहीं तो आपको सारा घर का खाना भी खाना पड़ेगा जो आपके सहत के लिए बहुत ही रहेगा इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूं कुछ ऐसे वार्म आप की तरीक है जिससे कि आपका बॉड़ी मॉव्मेंट में रहेगा और आपका बॉड़ी वार्म अप भी होगा अब इसमें जो है आपको वार्म अप पहले बहुत धीरे से करना है क्योंकि बोड़ी रेस्ट में रहता था मॉर्निंग के समय उसके बाद आप अगर बहुत जोड लगा देंगे तो आपके प्रॉब्लम हो सकते है इसलिए थोड़ा स्लोली स्टार्ट करना है और धीरे धीर इंटेंस बारना है एक्सेस का और यह करते समय आपका ध्याना रखना चाहिए कि आपका जॉइंट अच्छे से मुव्मेंट होना चाहिए जिससे की एक्सेस कोई भी एक्सेस करने समय आपको चोटना बहुत हो एंड जब आपका बोडी अच्छे से वर्म अप खुज़े दिन आपको धिरे दिये आपके वर्क आउट में कुछना है जिसमें पहले मैंने पर्फॉंग किया जम्टिंग जग्स जो बहुत ही एक अच्छा वर्क आउट है आपके फैट बार्न करने के लिए जो एक फूल बो जिसमें आपको आपके बॉडि को ज़्यादा थाकाना नहीं दस करना सबस्के पिर 30 मिनुट का ब्रेक का ब्रेक चाहिए यह देन आपको फिर से दस लगाना उसको पिर 30 सेकंड इस फीरापको दस लगाना उसके बाद अभी जो कर रहा हूँ यह है यह एक लिपिए ये लिफ्ट के समय आपको ऐसे दौना है जिसको आप सेंग पोजिशन में रहे एंड ये बहुत ही जल्दी करना है ये भी है तीन सेट दोस रेप के लिए उसके बाद मैंने परफॉर्म किया की कैस जो होगा आपका व्लूट बहुत ही संत रहेगा उसके बाद बहुत ही इंट इसके बाद आपको लगाना पड़ेगा स्कॉट्स जो आपका जो पीट है उसको अच्छे से सीधा रखना है इसको बेंट नहीं करने का इसके बाद आपको ये दस करना है ये बहुत इंटेंस है आपको दिक्कत भी आ सकते है इसलिए आप जितना कर सकते हैं उतना कड़िए जब आपका squat खतम हो जाए उसके बाद आपको जोर से burst जाम्प करना है यह जाम्प आपको help करेगा ज्यादा से ज्यादा fat burn करने के लिए वार्काउट के intensity और ज्यादा बढ़ने के लिए आप इसमें hand raise का भी repair कर सकते हो इसलिए आपको hand आपके सेर के उपर position रखना है जिसके लिए आपका exercise बहुत है अच्छा होगा और आगे बढ़ते हुए मैं बात करना चाहता हूँ कि अगर आप यह सब master कर लिए दिन आप एक बैक का भी इस्तिमाल कर सकते हो जिसमें आप कुछ eat रख के उसका वज़ाम बहुत ही बढ़ा सकते है और नेक्स्ट जो exercise के बात आती है वो है mountain climber जो भी बहुत intense है और यह आ करना है ऐसे तीन सेट वीडियो के एंड में मैं और कुछ बोलना चाहूंगा क्योंकि हमरा अभी quarantine परियोड चल रहा है पूरा देश लोगडाउन होके परा है तो हम लोग ऐसे घर में बैटे है दोस्तों के साथ बात कर रहे है नेट्फलिक्स टीवी चिल एंड गेमिंग हम वर्काउट भी करना चाहिए जो हमारे शरीड के लिए बहुत ही फाइदा मंद है तो गाइस मैं आपको बोलना चाहूंगा कि आप दिन में एक बार वर्काउट करते रहे है एंड ये रूल्स फोलो करते रहे तो आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को और आपके दोस्तों में शेयर्व भी कर दीजिएगा ताकि वो लोगों भी इंस्पाइड है जैसे भी हो दिन में एक बार तो वर्काउट करना ही पड़ेगा थैंकि गाइज आप लोगों एंड बाई-बाई बिलता हुआ आपसे